रितिक रोशन ने पिछले 48 घटों में दो ऐसी बड़े रिकॉर्ड तोड़ डाले हैं कि देखने वालों के हाथ पाउं फूल गए हैं बॉयकॉर्ट और सुपर फ्लॉप फिल्मों के जमाने में रितिक के इस्तुफान ने बॉयकॉर्ट करने वालों को भी डरा दिया है रितिक ने आखिर कौन से ये दो रिकॉर्ड बनाये हैं ये हम आपको बताते हैं लेकिन उससे पहले ये समझ लीजिए कि रितिक का ये रिकॉर्ड तो ऐसा है जिसे देख उनके दुश्मन भी इमोशनल हो गए हैं बॉयकॉर्ट करने वालों ने उनके बॉयकॉर्ट का इरादा छोड़ दिया है तो आईए सबसे पहले आपको रितिक का वही रिकॉर्ड दिखाते हैं दरसल रितिक ने एक हेल्थ इवेंट में अपने फैन के पैर छूके सबको अपना दिवाना बना लिया है जहां एक तरफ बॉलिवड स्टार्स के घमंड और आटिट्यूट से भरे होने की बातें चलती हैं वहीं रितिक के स्वीट अंदाज को देख लोग अपनकी तार्वीफों के पूल बना रहे हैं मौकर शनिवार के दिन मुंबई में एक फिटनेस इवेंट का था जहां रितिक कुछ लोगों को अवार्ड दे रहे थे इसी दोरान एक कंटेस्टन जब स्टेज पर पहुंचा तो फैन होने के नाते उसने जुक कर रितिक रोशन के पैड चूलिये रितिक ने भी जवाब में अपने फैन के पैड चूलिये और फिर उससे थोड़ी बाते भी की ये माहौल देख ना सिर्फ रितिक का फैन इमोशनल हो गया बलकि वहाँ खड़ी जनता भी भरपूर तालियां बजाने लगी अब रितिक का ये अंदाल्स काफी वाइरल हो रहा है और लोग कह रहे हैं कि जहां स्टार्ट्स अपने फैन्स को एटिचूट दिखाते हैं वही रितिक की ये अदा एक अलग किस्म का रिकॉर्ड है और इसी रिकॉर्ड को देख अब विक्रम वेधा के बॉयकॉर्ड की बात करने वाले भी रितिक को लेकर थोड़ा एमोशनल हो रहे हैं आएए अब बात करते हैं दूसरे रिकॉर्ड की ये जुड़ा है विक्रम वेधा के टीजर की पॉफार्मेंस से जी हां रितिक ने अपने इस टीजर से अपना ही पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया है रितिक के टीजर ने 48 घंटे से भी कम वक्त में एक मिलियन लाइक्स का आखड़ा छू लिया है फिलहाल तो यूटूब पर विक्रम वेधा के टीजर के 11 लाख लाइक्स हो चुके हैं लेकिन आज से 3 साल पहले रिलीज हुई फिल्म वार के टीजर को भी अभी तक 10 लाख लाइक्स मिल चुके हैं यानि रितिक ने टीजर लाइक्स के मामले में अपना ही पुराना रेकॉर्ड ध्वस्त कर डाला है रितिक के ये दोना रेकॉर्ड उनके फेवर में जा रहे हैं पॉर्डियन्स की लाइकिंग इस बात को साफ जाहिर कर रही है कि फिल्म को लेकर बज काफी तगड़ा है साथ ही रितिक का अपने फैन से मिलना, कॉंट्रोवर्ड सी से दूर रहना और एक सॉफ्ट हाटेड स्टार की तरह वेवाल करना भी उनके फेवर में जा रहा है वैसे भी विक्रम वेधा के रिलीज में अब सिर्फ एक महिना बाकी है फिल्म को लेकर अच्छी बातों का सिलसिला जैसे चल निकला है उससे साफ है कि सबकी उम्मीदें आस्मान पर है बॉलिवोड की लेटेस न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को और येस, डोंट फोगेट तो प्रेस्ट बेल इकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफोरमेशन आप बिल्कुल भी मिस्सना कर पाए